नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल PRINCE EDUCATION POINT पर। साथियों, लेकर आ चुका हूं आप सभी के सामने एक बहुत ही बढ़िया वैकेंसी। जी हां दोस्तों, जो कि आपकी Indian Army की तरफ से रहने वाली है। Indian Army NCC Special Entry Scheme हम जिसको बोल सकते हैं, ये केवल एनसीसी वाले कैडेट के लिए ही वैकेंसी रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, जो भी एनसीसी के कैडेट हैं उन सभी के लिए वैकेंसी आनी रहने वाली है। एक शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी की गई है जो कि ऑफिशियल वेबसाइट से भी, तो आप सभी को कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ इसके बारे में कि इसकी एज लिमिट क्या होती है, क्वालिफिकेशन क्या क्या होती है, साथ ही कौन कौन कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कितनी इसमें वैकेंसी आती है, सब कुछ इसके बारे में डिटेल में जानने वाले हैं और आप इसके लिए कब से फॉर्म अप्लाई करेंगे। तो देखिएगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है आप सभी के लिए। वीडियो को साथ एंड तक जरूर बनाएं। और दोस्तों, अगर आप इसी तरह की वीडियो सबसे पहले पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को एक नोटिफिकेशन दिखा देता हूं जो कि एक शॉर्ट नोटिफिकेशन है। जी हाँ दोस्तों, एक शॉर्ट नोटिस जारी किया गया जो कि भारतीय, भारतीय थल सेना की तरफ से जारी की गई, Indian Army की तरफ से, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं अल्प सेवा कमीशन यानी कि गैर तकनीकी एनसीसी विशेष भर्ती योजना इक्यावनवा पाठ्यक्रम मीन्स इक्यावनवीं एंट्री जिसको हम 51 स्कीम बोल सकते हैं। साथ ही पुरुष एवं महिला के लिए युद्ध, युद्ध में हताहत सेना कर्मियों के, के आश्रित सहित अप्रैल 2022 के निर्धारित, मतलब ये आपका बैच जो रहने वाला है वो अप्रैल 2022 रहने वाला है। यहाँ पे लिखा है ऑनलाइन आवेदन के लिए आश्रित किए जाते हैं। यहाँ पे देखिए आपके लिए आमंत्रित किए जाते हैं, जो कि एट यहाँ पे डेट यहाँ पे देख सकते हैं कब से इसके फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में आप यहाँ पे डेट भी देख सकते हैं। ये डेट यहाँ पे क्या रखा, आवेदन के लिए पाँच अक्टूबर से पाँच अक्टूबर सन 2021 से आ, यहाँ पे दिखा रहा है 3 नवंबर सन 2021 तक खुले हैं, मतलब इतनी डेट को आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में लिखा हुआ थोड़ा सी प्रॉब्लम हो रही होगी, मैं बता रहा हूँ आपको, फिर भी मैं बता दूँ। देखिए आपकी फाइव ऑफ फाइव ऑफ अक्टूबर से लेके आपकी थर्ड ऑफ नवंबर 2021 तक इसके फॉर्म चलने वाले हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं जो भी एनसीसी कैडेट हैं। ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में यहाँ पे नोटिफिकेशन दिया है, चाहे तो आप हिंदी में पढ़ लें, इंग्लिश में पढ़ना चाहें हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से जारी किए गए। देखिए अब हम जान लेते हैं इसके एज लिमिट क्वालिफिकेशंस क्या क्या रहती हैं। ठीक है, साथ ही वैकेंसी कितनी रहती है आपको मैंने बता दिया। नोटिफिकेशन शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किए गए। मैं आपको प्रीवियस ईयर का जो अभी यानी प्रीवियस ईयर पे बैच जो हुआ था उसका जो नोटिफिकेशन मैं उसके अकॉर्डिंग आपको सब कुछ डिटेल बता रहा हूँ, सब कुछ सेम रहता है। बाकी आपके लिए एज थोड़ा सा कुछ age limit age limit change हो जाती है और आपका और कुछ चेंज नहीं होता, बाकी का सब कुछ चेंज सेम रहता है और आपके अप्लाई करने की डेट चेंज हो जाती है, बस बाकी सब कुछ सेम रहता है। तो मैं उस नोटिफिकेशन को आपको अभी देख दिखाता हूँ सबसे पहले। ठीक है, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है ना, अब सब कुछ डिटेल में उसके बारे में जानेंगे अभी हम कि क्या है, मतलब क्या क्या क्वालिफिकेशंस होती है उसके बारे में। देखिए ये नोटिफिकेशन आपका जारी होता है जो कि आपके जिस दिन आपके फॉर्म अप्लाई होंगे फाइव अक्टूबर को अप्लाई यानी कि स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो वहीं आपको नोटिफिकेशन जारी कर दीजिएगा एक दो दिन पहले। ठीक है, अब ये बैच बैच जो रहने वाला वो आपको पता है फिफ्टी वन बैच रहने वाला, फिफ्टी वन। ठीक है, लेकिन ये कौन सा बैच का है, फिफ्टी बैच का, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं फिफ्टी कोर्स के लिए है। तो मतलब मैं प्रीवियस ईयर जो अभी मतलब प्रीवियस टाइम पे अभी जो नोटिफिकेशन जारी किया गया तो उस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग सब कुछ डिटेल आपको मैं बता रहा हूँ। ठीक है, अब देखिए जान लेते हैं इसके लिए, देखिए मेल और फीमेल अनमैरिड कैंडिडेट दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात है अनमैरिड मेल और अनमैरिड फीमेल दोनों कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है दोस्तों। अब जान लेते हैं आगे देखिए क्वालिफिकेशंस के बारे में। सबसे पहले नेशनलिटी इंडियन होना चाहिए, साथ ही यहाँ पे देखिए यहाँ पे कुछ दे रखे हैं, आ, ये सब नेपाल वगैरह ये सब चीज़ें आप देख लेंगे, ज़्यादातर कैंडिडेट इंडियन ही होंगे मुझे लगता है। अब जानते हैं देखिए एज लिमिट के बारे में। देखिए एज लिमिट देखिए आपको ये होगी, तो आप इसमें देखिए सिक्स मंथ ऐड कर दीजिएगा, कितने सिक्स मंथ इसमें प्लस कर दें आप, कितना सिक्स मंथ आप इसमें प्लस कर दें। ये जो डेट दे रखी है ना, मैं अभी आपको डेट बताऊंगा, इसमें आप सिक्स मंथ पहले प्लस करके चलेंगे, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं उन्नीस से लेके यहाँ पे उन्नीस से अगर आपकी एज इस टाइम पे एज तो आपकी उन्नीस से पच्चीस के बीच में होनी चाहिए, कितना उन्नीस से लेके पच्चीस के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं कहाँ से आपकी डी ओ बी होनी चाहिए और कहाँ तक कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में अगर मैं बात करूँ तो देखिए एज लिमिट जो होनी चाहिए वो यहाँ पे कितना दिखा रहा है, फर्स्ट ऑफ जुलाई दिखा रहा है, ठीक है। तो इसमें जुलाई में अगर हम सिक्स मंथ ऐड करेंगे तो जनवरी या फरवरी के आसपास आप समझ सकते हैं आपकी एज लिमिट जो होनी चाहिए वो मिनिमम आपकी जनवरी या फरवरी में मिनिमम आपकी जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन अभी तो नहीं आया है, लेकिन एवरेज मैं आपको बता रहा हूँ जनवरी के मंथ तक या फिर फरवरी में है, ठीक है, जनवरी या फिर फरवरी, ठीक है, जनवरी या फरवरी में आपकी जो एज होनी चाहिए दो हज़ार बाईस में आपकी मिनिमम एज जो होनी चाहिए वो आपकी होनी चाहिए उन्नीस साल, मैक्सिमम पच्चीस, ठीक है। इस चीज़ का आपको ख्याल रखना होगा, ये मैंने आपको बता दिया है डीओबी का क्राइटेरिया, ठीक है भाई। इसमें आप सिक्स मंथ ऐड कर दीजिएगा, जो भी आपकी डीओबी है वो इसी के अकॉर्डिंग रहेगी, ठीक है ना। अब बात करते हैं डिटेल, सब कुछ आगे बारे में जान लेते हैं, ठीक है। देखिए अब कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंड आपके अदर क्राइटेरिया भी जान लेते हैं क्या होता है इसका। तो सबसे पहले मैं बोलना चाहूँगा कोई भी कैंडिडेट अगर बैचलर डिग्री मीन्स अपने पास कर रखी है तो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने मिनिमम फिफ्टी परसेंट के साथ अगर मैं अपने बैचलर डिग्री कोई भी कर रखी है, यानी कि आप बैचलर हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। डिग्री ऑफ इक्विवेलेंट यूनिवर्सिटी और इक्विवेलेंट और विद विद आपका एग्रीगेट मिनिमम फिफ्टी परसेंट, ठीक है। यहाँ पे मार्क्स भी दे रखे हैं, आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना जरूरी है। अगर आपके एग्रीगेट फिफ्टी परसेंट मार्क्स नहीं है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते, मिनिमम आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना जरूरी है, ठीक है दोस्तों। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा भाई, फिफ्टी मार्क्स से कम है फिफ्टी परसेंट से तो आपका एग्जाम जो है कैंसिल हो जाएगा फॉर्म, जो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। सेकंड जो क्वालिफिकेशन है, साथ ही यहाँ पे आपको दे रखा है, देखें यहाँ पे देख सकते हैं सर्विस इन एनसीसी, आपका एनसीसी भी होना जरूरी है तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, वरना आप अप्लाई नहीं कर सकते। यहाँ पे लिखा हुआ should have served for minimum two या थ्री इयर्स, जो कि आप देख सकते हैं। पहले क्या होता था, एनसीसी की दो साल की होती थी, लेकिन अब कुछ सालों से क्या होगा, तीन साल की एनसीसी हो गई है। तो आपका एनसीसी का आपके पास सी सर्टिफिकेट होना जरूरी है। कौन सा सी सर्टिफिकेट होना चाहिए, सर्टिफिकेट जो होना चाहिए वो कौन सा होना चाहिए, सी, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी, सी सर्टिफिकेट आपको होना जरूरी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा भाई। आपके पास अगर सी सर्टिफिकेट है तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और साथ ही अगर सी सर्टिफिकेट की भी बात करूं तो उसमें कौन सा ग्रेड होना चाहिए मैं वो भी बता देता हूं। अगर आपका ए ग्रेड हो, हम जिसको हम अल्फा भी बोल सकते हैं, या फिर आपका बी ग्रेड है, बी जिसको हम बीटा भी बोल देते हैं, ठीक है। इन दोनों में ग्रेड में से कोई सा भी आपका ग्रेड है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं एनसीसी सी आपका सर्टिफिकेट में, ठीक है। ए ग्रेड या बी ग्रेड हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
ज़्यादातर कैंडिडेट का ऐसे ही होता है मेरे हिसाब से, मुझे तो नहीं लगता किसी का सी ग्रेड होगा, ठीक है। ए और बी वाले कैंडिडेट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जो कि मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। यहाँ पे ऑलरेडी नोटिफिकेशन में मेंशन कर रखा है बी, और यहाँ पे दे रखा है ना minimum B grade in NCC C certificate. आपका ए ग्रेड है तो चलेगा, बी ग्रेड है तो चलेगा, बाकी का सी सर्टिफिकेट, सी सर्टिफिकेट में सी ग्रेड इसमें नहीं कर पाएगा अप्लाई, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है भाई, ठीक है ना। तो देख सकते हैं सी यहाँ पे पहले से लिखा हुआ है, जो कि मैं आपको पहले बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है NCC C certificate on date on application, यहाँ पे दे रखा है ना, देख सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको भाई देख लेनी है। अगर सी सी सर्टिफिकेट है आपके पास तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। एनसीसी में सी सर्टिफिकेट में सी ग्रेड है तो आपका, तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। सी सर्टिफिकेट में आपका बी ग्रेड या ए ग्रेड है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। आगे बात करते हैं, देखिएगा आपके क्वालिफिकेशन मैं आपको बता चुका हूँ। साथ ही देखिए आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो कंप्लीट हो जानी चाहिए वो यहाँ पे आपकी डेट भी दे रखी है, तो इसमें आप सिक्स मंथ ऐड कर सकते हैं, यानी अप्रैल आपके फर्स्ट अप्रैल, यानी कि फर्स्ट ऑफ अप्रैल, अप्रैल 2022 में आपकी, यानी कि 2022 में आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन वगैरह है सब कुछ कंप्लीट हो जानी चाहिए। आपकी ग्रेजुएशन जो भी है आपकी कंप्लीट हो जानी चाहिए, जो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये चीज़ आपका ध्यान रखना होगा, ठीक है भाई। तो ये आपको मैंने अभी आपको बता दिया। बाकी देखिए आपके लिए मेन मेन बातें हैं जो मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा, एनसीसी का सी सर्टिफिकेट वगैरह ये सब चीज़ें। और हाँ, अब बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की, इसकी वैकेंसी कितनी रहती है। तो देखिए नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करें तो देखिए Indian Army में आपके एनसीसी सी सर्टिफिकेट होना चाहिए। Indian Army यानी विंग होती है आपकी, आ, तो यहाँ पे देख सकते हैं Indian Army विंग में आपकी होने चाहिए एनसीसी। साथ ही यहाँ पे देखिए आपका बोल रखा है कि एनसीसी में आपका 50 वैकेंसी रहती है फॉर मैन कैंडिडेट, यानी कि मेल कैंडिडेट के लिए वैकेंसी रहती है कितनी, फिफ्टी वैकेंसी रहती है पचास, जिसमें कि आपकी फोर्टी फाइव वैकेंसी रहती है कितना, जनरल मीन्स सभी कैटेगरी अप्लाई कर सकती हैं इसमें, सभी कैटेगरी वालों के लिए, ठीक है। बाकी फाइव जो वैकेंसी होती है वो Indian Army पर्सनल्स के लिए होती है, ओनली फाइव वैकेंसी रिजर्व होती है इसमें, ठीक है। आगे बात करते हैं फीमेल के लिए कितनी वैकेंसी है, नंबर ऑफ फाइव वैकेंसी है फीमेल के लिए, वुमेन के लिए पाँच वैकेंसी इसमें रहेंगी, एक वैकेंसी इसमें रिजर्व होती है जो कि Indian Army पर्सनल्स के लिए रिजर्व होती है, ठीक है। आगे बात करते हैं देखिए टूरिज्म वगैरह जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, पीरियड ऑफ प्रोबेशन भी देख सकते हैं। इस चीज़ को आप पढ़ लेंगे तो भाई सबको समझ में आ जाएगा। नोटिफिकेशन मैं आपको बता दूंगा कहाँ से डाउनलोड करना है। उसके बाद आपका देखिए आपको एसएसबी के लिए डायरेक्टली बुझाया जाता है यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पे रिटर्न वगैरह इसमें नहीं होता है कोई भी, सिंपल सी बात है। उसके बाद देखिए आपको ट्रेनिंग एसएसबी अगर आपका क्लियर हो जाता है, फिजिकल में थोड़ा सा मेडिकल वगैरह होता है, अगर वो सब क्लियर हो जाता है उसके बाद आपकी देखिए ट्रेनिंग जो होती है वो आपको मैं बता देता हूँ, फोर्टी नाइन वीक्स की ट्रेनिंग होती है जो कि ओ टी ए चेन्नई में होती है। आपकी ट्रेनिंग कहाँ पे होती है, ओ टी ए चेन्नई में, ठीक है। आगे बात करते हैं देखिएगा इसके बारे में और डिटेल्स में अगर कुछ और भी रह गया है तो। और यहाँ पे देखिए प्रमोशन क्राइटेरिया भी दे रखा है, प्रमोशन आपका किस टाइप से होता है जो कि यहाँ पे आप देख लेंगे, ठीक है। बाकी और मेन मेन तो मैंने आपको बता ही दिया है वैसे तो सब कुछ, और फिर भी कोई डाउट है तो यार पूछ लेंगे कमेंट बॉक्स में।
मेरे हिसाब से नहीं होगा फिर भी, ठीक है। अब मैं मेन मेन जो बातें थी मैंने आपको बता दी हैं। अप्लाई मैं आपको बता चुका हूँ पहले ही कैसे करना है। अप्लाई करने का देखिए आपको मैं बता चुका हूँ ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको फाइव ऑफ अक्टूबर 2021 को आपका डिटेल में आ, आ जाएगा सब कुछ, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे दे रखा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर से बता देता हूँ एक बार। सबसे पहले आपको Indian Army की तरफ से आपको फॉर्म अप्लाई करना है ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से, जो कि आपका फाइव ऑफ अक्टूबर से अप्लाई स्टार्ट हो जाएंगे, जो कि आप थर्ड ऑफ नवंबर 2021 तक अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखिए उसके बाद आपका देखिए आपको जैसे शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा यहाँ पे एसएसबी के लिए, एसएसबी के लिए बुलाया जाएगा। अगर आपका एसएसबी का फाइव डे प्रोसीजर रहता है, जो कि आप सभी कैंडिडेट को पता होगा, ठीक है, जो कि आपके सेंटर्स यहाँ पे ये रहते हैं, यानी एसएसबी के सिलेक्शन सेंटर्स यहाँ पे आपको बुलाया जाएगा। जहाँ भी आपने फॉर्म फिल करेंगे अलॉटमेंट होगा, वहाँ पे आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगर आप एसएसबी से सेलेक्ट होते हैं तो उसके बाद कुछ बेसिक्स ही हैं, जो कि कुछ मेडिकल वगैरह ये सब चीज़ें होती हैं, तो आपको अगर क्लियर होता है तो सब कुछ हो जाता है, ठीक है। उसके बाद मेडिकल होता है, मैं, मैं आपको बता चुका हूँ पहले। अगर मेडिकल क्लियर नहीं होता तो उसके बाद आपको रीमेडिकल दिया जाता है उसमें। उसके बाद एंटरिंग द ट्रेनिंग अलाउंसेस वगैरह ये सब चीज़ें हैं बस, और कुछ नहीं इसमें, ठीक है। मेरिट लिस्ट, उसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट लगती है, यानी एसएसबी होगा, उसके बाद मेडिकल होगा, उसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट लगेगी बस, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये चीज़ आपके यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपका फोर्टी नाइन वीक्स के लिए ओ टी ए चेन्नई में आपको भेज दिया जाएगा अगर आपका नंबर आ जाता है यहाँ पे तो, ठीक है। ये चीज़ आपके यहाँ पे इसमें रहने वाली है, जो कि मैं आपको सब कुछ डिटेल में आपको बता दिया है अभी, ठीक है दोस्तों। तो अप्लाई जरूर करिएगा अगर जो भी कैंडिडेट एनसीसी कैडेट हैं, यानी एस एनसीसी कैडेट्स, ठीक है, जो भी हैं वो अपना अप्लाई कर सकते हैं, जो भी इंटरेस्टेड हैं। तो मैंने आपको सब कुछ डिटेल में बता दिया। फाइव ऑफ अक्टूबर 2021 से आप किसी लिए अप्लाई कर सकते हैं। अभी Indian Army की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट तो पे अभी शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है, बाकी आपका डिटेल नोटिफिकेशन और अप्लाई करने का लिंक आपको फाइव ऑफ अक्टूबर 2021 से स्टार्ट हो जाएगा और थर्ड ऑफ नवंबर तक आप अप्लाई कर पाएंगे। तो मैंने सब कुछ इसके लिए बता दिया है, ठीक है दोस्तों। उन्नीस से पच्चीस साल तक के कैंडिडेट मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने एनसीसी सी सर्टिफिकेट पास कर रखा है। साथ ही आपके ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, वो आपका मैं बता चुका हूँ, ठीक है दोस्तों। तो आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है तो आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है यार, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लो, क्योंकि मैंने आपको सब कुछ जानकारी देने की पूरी पूरी कोशिश की है। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। आप अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर, कर सकते हैं, शेयर करना सभी दोस्तों में, कमेंट करके जो बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाए। मिलते हैं बाकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।